Hello friends, welcome to our YouTube channel the edge of science. आज हम इस वीडियो में ANTI MARKOVNIKOV RULE कराने वाले हैं। अगर आपने हमारा मार्कोनिकॉफ रूल का वीडियो नहीं देखा है तो उसको देख लें और उसके बाद ही ANTI MARKOVNIKOV RULE को पढ़ें, क्योंकि ANTI MARKOVNIKOV RULE Markovnikov rule पर ही डिपेंड करता है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ANTI MARKOVNIKOV RULE होता क्या है, अगर इसकी बात करते हैं, जो हमारा ANTI MARKOVNIKOV RULE है जो वो मार्कोनिकॉफ रूल का अपोजिट है। जैसा कि आपको नाम से ही पता लग रहा होगा, एंटी मार्कोनी, यानी कि जो काम मार्कोनी ने किया होगा ANTI MARKOVNIKOV RULE में उसका अगेंस्ट हुआ होगा। हुआ क्या, एक साइंटिस्ट थे, नाम था खरेश। साइंटिस्ट का नाम क्या था? साइंटिस्ट का नाम था खरेश, K H A, K H A R A S C H. इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो मार्कोनिकॉफ रिएक्शन होती थी उस रिएक्शन को ही किसी कंडीशन में करा के देखा। मतलब अनसिमेट्रिकल एल्कीन की रिएक्शन हाइड्रोजन हैलाइड से करा के देखी और वहां पर क्या लिया गया, वहां पर ऑर्गेनिक पेरोक्साइड लिया गया। तो इन्होंने देखा कि ऑर्गेनिक पेरोक्साइड की, अ, प्रेजेंस में जो एच बी आर होता है वो मार्कोनिकॉफ रूल के अगेंस्ट काम करता है, यानी कि उसके विपरीत रिएक्शन करता है। आइए स्टार्ट करते हैं कैसे रिएक्शन विपरीत होती है। जैसे हमारा एक कंपाउंड है, अ, C H three single bond C H double bond C H two. अगर इस कंपाउंड की रिएक्शन हम एच बी आर से कराएं, देखिए अगर एच बी आर से रिएक्शन कराते हैं मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग, तो हमारा एच वहां पर जाना चाहिए था, उस डबल बॉन्डेड हाइड्रोजन एटम पर जाना चाहिए, उस डबल बॉन्डेड कार्बन एटम पर जाना चाहिए था जहां हाइड्रोजन ज्यादा थे, और निगेटिव पार्ट यानी कि बी आर हमारा वहां पर जाना चाहिए था जहां पर हाइड्रोजन कम थे, यानी कि हमारा बी आर यहां पर जाना चाहिए था सी एच पर, अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ रूल। लेकिन खरेस ने क्या किया, खरेस ने एक कंपाउंड लिया ऑर्गेनिक पेरोक्साइड, ऑर्गेनिक पेरोक्साइड लिया और ऑर्गेनिक पेरोक्साइड की प्रेजेंस में जब एच बी आर की एडिशन रिएक्शन देखी तो ये मार्कोनिकॉफ रूल के अगेंस्ट हुई। जो आपका मार्कोनिकॉफ रूल था उसके अगेंस्ट ये रिएक्शन हुई, यानी कि उसके अपोजिट हुई। <clears throat> देखिए फिर से बता रहे हैं, जहां पर आपका बी आर जाना चाहिए था वहां पर चला गया एच, और जहां पर एच जाना चाहिए था वहां पर चला गया बी आर। क्यों हुआ ये? ये हुआ ऑर्गेनिक पेरोक्साइड की प्रेजेंस में। जैसे ही हमने ऑर्गेनिक पेरोक्साइड लिया तो रिएक्शन इस तरह से हुई। किसने देखा था ये सबसे पहले? ये देखा था खरेस नामक वैज्ञानिक ने, खरेस नामक साइंटिस्ट थे एक, खरेस नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने देखा था। और कौन सी रिएक्शन दिखा सकते हैं यहाँ? अनसिमेट्रिकल की कोई भी रिएक्शन आप दिखा सकते हैं। जैसे एक रिएक्शन ले रहे हैं C H three single bond C H double bond C H single bond C H two single bond C H three, इसकी सिंगल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड है, प्लस एच बी आर। तो इसमें भी क्या होगा, बी आर वहां जाएगा जहां पर छोटा एल्काइल ग्रुप होगा। वैसे कहां जाता था, जहां पर बल्कि एल्काइल ग्रुप होता था वहां पर जाता था। तो यहां से जो प्रोडक्ट बनेगा बन जाएगा C H three C H, C H के नीचे B R, C H two, C H two, C H three, ये कंपाउंड यहां से बन जाएगा। <coughs> यानी कि ये रिएक्शन जो होगी, क्या कह सकते हैं हम कि जब अनसिमेट्रिकल एल्कीन में हाइड्रोजन ब्रोमाइड की एडिशन रिएक्शन कराते हैं तो उसकी एडिशन रिएक्शन मार्कोनिकॉफ रूल के अपोजिट होती है, यानी कि जो मार्कोनिकॉफ रूल होता था उसके अपोजिट ये रिएक्शन होती है। अब यहां बात यह है कि कौन-कौन से ऑर्गेनिक पेरोक्साइड यूज कर सकते हैं। तो हमारे जो यहाँ ऑर्गेनिक पेरोक्साइड यूज हो सकते हैं, ऑर्गेनिक पेरोक्साइड कौन-कौन से यूज हो सकते हैं, कोई भी ऑर्गेनिक पेरोक्साइड यूज कर सकते हैं हम, like C H three C O O O H, क्या बोलते हैं इसको, per acetic acid, per acetic acid, ये यूज कर सकते हैं। और कर सकते हैं C six H five C O O O H, इसे बोलते हैं per benzoic acid, per benzoic acid, N छूट गया, पर बेंजोइक एसिड। <coughs> इसी जो आपका लॉ है, इसी लॉ को क्या-क्या बोला जाता है, इस लॉ को बोला जाता है एंटी मार्कोनिकॉफ लॉ, यानी कि ANTI MARKOVNIKOV RULE. और क्या बोला जाता है इसको, खरेस रूल, खरेस रूल के नाम से भी जानते हैं, K H A R A S C H, Kharasch rule, ठीक है, या KHARASCH EFFECT. और किस नाम से जानते हैं, PEROXIDE EFFECT, PEROXIDE EFFECT के नाम से भी इसको जाना जाता है।
ठीक है, अगर आपने मार्कोनिकॉफ रूल देख लिया है तो ये आपको समझ में आ गया होगा, आपको पहले से मार्कोनिकॉफ रूल पता है तो ये आपको समझ में आ गया होगा। <clears throat> वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि जितने भी ज़रूरतमंद लोग हैं उन्हें वीडियो मिल पाए। धन्यवाद। Thank you, have a nice.